तो दोस्तों ये है एक धोखेबाज इंसान की कहानी।
अरे रे मेरे बेटे, तू कितना आलसू है और अभी कुछ काम भी नहीं सीख पाया है और अभी तू बहुत बड़ा भी हो चुका है और ऐसे ही बड़ा होके हमारा पालन पोषण तू कैसे करेगा?
ये सब कहने के बाद उसके पापा बहुत ही ज़्यादा नाराज़ हो जाते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। ये बच्चे के साथ ये सब होता हुआ ये बंदा देख लेता है और तभी ये बंदा उस बच्चे की मदद करने के लिए उसके पास जाने लगता है। उसके पास जाकर ये बंदा बोलता है कि अरे मेरे बच्चे, मुझे पता है कि तेरे पापा तेरे पे बहुत ही ज़्यादा गुस्से हो चुके हैं। तेरे पापा तेरे को काम नहीं कर रहा है ऐसा बोल के तुझे डांट रहा था। तो चल मैं आज तेरे को एक काम बताऊंगा, वो तू करेगा क्या?
अरे हाँ हाँ अंकल, आप जो भी काम बताओगे वो करने के लिए मैं तैयार हूँ और उसके बदले में मुझे पैसा मिलेगा क्या?
अरे बच्चे, तू काम करेगा तो आज तू मेरे साथ चल, मैं तेरे को वो नौकरी आज दिला ही देता हूँ। ये सब सुनने के बाद ये बच्चा उसके साथ वो नौकरी करने के लिए जाने लगता है। वो जगह पे पहुंचने के बाद ये बंदा उस बच्चे को वो काम दिखा।
तो देखो बेटा, यहाँ पे एक ट्रैक्टर चलाने का काम है और वो आपको करना पड़ेगा। क्या आप उस ट्रैक्टर चलाने का काम करोगे? अरे हाँ हाँ अंकल, मैं आराम से ट्रैक्टर चला लूंगा और ये सब काम को तो मैं आराम से कर लूंगा।
और तभी ये छोटा सा बच्चा काम पे लग जाता है और पूरे दिन ट्रैक्टर को चलाते रहता है और ऐसे ही थोड़ी ही देर के बाद शाम हो जाती है। और तभी शाम होने के बाद ये छोटा सा बच्चा पूरे दिन काम करने के बाद उसके मालिक के पास पैसा।
अरे अंकल जी, आपका ट्रैक्टर मैंने आज पूरा दिन चलाया है और आप मुझे इस काम का पैसा दे।
और तभी ये मालिक उस बच्चे को पैसा न देने की वजह से उसके सामने एक गन दिखाता है और वो गन देखने के बाद ये छोटा सा बच्चा डर जाता। तो दोस्तों, हमको कभी भी किसी भी इंसान पे भरोसा नहीं करना चाहिए, वरना हमारे साथ भी ऐसा।